Namaskar दोस्तों, मेरा नाम है Sachin और आप देख रहे हैं CSC knowledge base. एक अक्टूबर से सूचना प्रौद्योगिकी की मदद से निजी और व्यावसायिक ड्राइवरों के व्यवहार की ऑनलाइन निगरानी करने की व्यवस्था लागू हो जाएगी। पुलिस यातायात अधिकारी से दुर्व्यवहार, वाहन नहीं रोकना, ट्रक कैबिन में सवारी बैठाना, इसके अलावा और भी कई तरीके के जो बर्ताव करने पर भारी जुर्माना और ड्राइविंग लाइसेंस आपका कैंसिल या रद्द भी किया जा सकता है। सरकार एक पोर्टल के माध्यम से इन सभी रिकॉर्ड्स पर नज़र भी रखने वाली है। इससे भविष्य में ड्राइवर के व्यवहार की ऑनलाइन निगरानी भी हो सकेगी। एक अक्टूबर यानी आज से ही ड्राइविंग लाइसेंस और वाहनों के डॉक्यूमेंट पोर्टल पर रखने की सुविधा शुरू हो रही है। पुलिस परिवहन अधिकारी असल दस्तावेजों की मांग नहीं कर सकेंगे। इसके अलावा सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने नए नियमों संबंधी अधिसूचनाएं यानी नोटिफिकेशन जारी कर दी है। इसके मुताबिक मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा 19, 21 आदि में बस टैक्सी में अधिक सवारी बैठाना, सवारी के साथ दुर्व्यवहार, स्टॉप पर उन्हें नहीं उतरने देना, बस चलाते हुए धूम्रपान करना, शराब पीकर गाड़ी चलाना, वाहन बेवजह धीरे चलाना, अधिक समय से गंतव्य पर पहुंचना, ट्रक के कैबिन और पीछे सवारी बैठाना, रुकने का इशारा करने के बावजूद वाहन को ना रोकना, बस में सिगरेट पीना आदि हरकत ड्राइवर को महंगी पड़ सकती है। ट्रैफिक पुलिस ऐसे ड्राइवरों पर जुर्माना लगाने के साथ साथ उनका ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल भी कर सकती है। ऐसे ड्राइवरों के वाहन का पंजीकरण भी कैंसिल किया जा सकता है, ऐसा भी प्रावधान लागू होगा। इसमें वाहन में बैठी सवारी को उतार कर प्रदर्शन व हड़ताल में शामिल होने वाले और बुकिंग के बाद जाने से मना करने वाले कैब के ड्राइवर भी शामिल होंगे। यातायात पुलिस आरटीओ को जुर्माना राशि, कार्रवाई आदि की जानकारी पोर्टल पर दर्ज करना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही प्रतिदिन यानी डेली बेसिस पर पोर्टल को अपडेट करना भी और ऑनलाइन देखा जा सकता है। नए नियमों के अनुसार जो नया कानून बनाया गया है उसके अनुसार जिन भी ड्राइवरों को दंडित किया जाएगा उनकी सारी डिटेल पोर्टल पर अपडेट होगी, जिससे ड्राइवर का ऑनलाइन ही पता किया जा सकेगा कि वो जनता के लिए खतरा पैदा करने वाला हो या फिर वाहन चोरी, यात्रियों पर हमला, उनके सामान की चोरी करने वाले, ऐसे ड्राइवरों का DL तो रद्द किया ही जाएगा, इसके साथ साथ उनकी गाड़ी भी जब्त किया जा सकता है। ऐसा पहली बार प्रावधान किया गया है। तो ये आपको अपडेट कैसी लग रही है मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, और साथ ही ये भी बताइए कि सरकार इस पर जो एक्शन ले रही है वो आपको कितना अच्छा लगता है।
और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि 1 अक्टूबर 2020 से बदले हुए नियम के अनुसार अब आपको अपनी कार, बाइक या किसी भी वाहन के ज़रूरी डॉक्यूमेंट साथ लेकर चलने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होगी। चालक अब अपने वाहन से संबंधित सभी डॉक्यूमेंट डिजी लॉकर या फिर एम परिवहन में स्टोरेज कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर डिजिटल माध्यम से दिखाने की उन्हें पूरी छूट दी जाएगी। यानी अब ट्रैफिक पुलिसकर्मी आपसे हार्ड कॉपी की मांग बिल्कुल नहीं कर सकते। अगर किसी वाहन संबंधी डॉक्यूमेंट को डिजिटल वैलिडेशन उसका कंप्लीट हो चुका है तो उन्हें फिजिकल रूप में कोई भी डॉक्यूमेंट दिखाने की ज़रूरत नहीं होगी। इसमें वो मामले भी शामिल होंगे जिनमें नियमों में उल्लंघन के बाद डॉक्यूमेंट जब्त करने की ज़रूरत होती है। इसके अलावा ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने वाले को ई चालान भी सरकार के डिजिटल पोर्टल के माध्यम से जारी किया जाएगा। यही नहीं, ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल करने के बाद डिजिटल पोर्टल पर रिपोर्ट करना होगा। सरकार चाहती है कि किसी भी वाहन की चेकिंग बार-बार नहीं की जाए, जिससे सड़क चलते ड्राइवरों को परेशानी कम हो। मंत्रालय का ये कहना है कि नए नियमों के बाद ट्रैफिक उल्लंघन के मामलों को ऑनलाइन अपडेट किया जाएगा, जिसमें अथॉरिटीज़ और ड्राइवर के व्यवहार को भी रिकॉर्ड में रखा जाएगा, जिसमें जांच का टाइम स्टैम्प, पुलिस अधिकारी का यूनिफॉर्म सहित पहचान पत्र का रिकॉर्ड भी पोर्टल पर अपडेट होगा। ट्रैफिक के नए नियम के दायरे में अधिकृत अधिकारी भी आएंगे, यानी आप ड्राइवरों के साथ-साथ अधिकारी भी इस नियम में शामिल होंगे, उन पर भी यह नियम लागू होगा। इसके अलावा एक खास बात और है जो नियमों में मैं आपको बताने वाला हूं। एक अक्टूबर से जो नियम बदल रहा है उसके अनुसार मंत्रालय ने ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल करने के नियमों में भी बदलाव किए हैं। ड्राइविंग के दौरान मोबाइल या अन्य हैंड हेल्ड डिवाइस का इस्तेमाल केवल रूट नेविगेशन के लिए किया जा सकता है। साथ ही यह भी ध्यान में रखना होगा कि रूट नेविगेशन के समय पूरा ध्यान ड्राइविंग पर ही हो। और इसके अलावा अगर नियमों के बाहर जाकर आप फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है। यह भी साफ किया गया है कि ड्राइविंग के दौरान फ़ोन पर बात करते हुए पकड़े जाने पर एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना आपको देना पड़ सकता है। और अब लाइसेंस के साथ साथ RC भी आप घर बैठे ऑनलाइन बनवा सकते हैं। नए नोटिफिकेशन के मुताबिक अब आधार कार्ड का इस्तेमाल ऑनलाइन ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने, ड्राइविंग लाइसेंस का रिन्यूअल करवाने, गाड़ी का रजिस्ट्रेशन और इनसे जुड़े दस्तावेज में एड्रेस बदलवाने के लिए भी आप कर सकते हैं। इसी के साथ आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। तो मैं मिलूंगा एक और नई इन्फॉर्मेशन अपडेट के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।